दोस्तो नमस्कार एक बार फिर से पॉनकुमार सिंग आप सभी हमारे भीवर्स को सब्सक्राइबर्स को हमारे मित्र दोस्त बंदु सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ और दोस्तो आज लेकर आया हूँ बहुत खास चीज जी हाँ दोस्तो पटना में गंगा नदी के आगोश में जो पल रहा था ख्वाब जिसकी कलपना पचीस साल पहले की गई थी जी हाँ वो जो ख्वाब है उसकी एक तारीख मिल चुकी है ये बहुत बड़ी खुश ख़बरी है बिहार वासियों के लिए और खास करके पटना वासियों के लिए जी हाँ जो कि नितीश कुमार मुखमंत्री का ड्रीम प्रजेक्ट भी था और सच कहें तो पटना और विहार वासियों के लिए क्रीम प्रजेक्ट था जी हाँ बिलकुल मलाई वाला प्रजेक्ट जिस दिन चुकी ये बन जाएगा ना उस दिन जब आप इस मरीन ड्राइब पर ड्राइब करेंगे तो दिल जो है एकदम आपका बाग बाग होने वाला है तो दोस्तों ये खबर आई है कि इस मरीन ड्राइब को हलाकि ये 2013 में ही ये प्रोजेक्ट की शुरुआत हो गई थी लेकिन 7 साल बीद गय थे कुछ खास उपलब्दियां हासिल हम नहीं कर पाएते लेकिन चुनाओ के बाद जब इस बार नितीज जी की सरकार मनी है तो इस बार कुछ गंबिरता दिखाते हुए ये कल मंगल पांडे जी जो पत्थ निर्मान मंत्री है उन्होंने निरिक्षन किया और एक डेट डाला कि आज से आट मैने के बाद अगस्त में ये मरीन ड्राइब फरस्ट फेज में चालू कर दिया जाएगा और देखे मैं इस वक्त कहा हूँ तो मैं बता दू कि मैं इस वक्त हूँ बांध पे जी हाँ ये मैं ऐलंसिटी गाट का जो बांध है न वहाँ पर खड़ा हूँ और यहाँ पर निर्मान कारे चल रहा है आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये लंबा बांध है इस तरफ आप चले जाएंगे सीधे आप गानी मेदान और ये बांध वाला जो रास्ता है ये गंगा नदी के जस्ट किनारे है तो जो मरीन ड्राइब है उसमें लगबग 11 से 12 किलोमीटर एलेवेटेड रोड है जो की गंगा नदी से भी होके जाएगा और पता नहीं उसकी जनकारी नहीं है लेकिन मुस्ली वो गंगा नदी पर ही होगा और जो बाकी का रास्ता है वो आपको इसी बांध से तै करना है तो एक तरफ जो है ये गानी मेदान की तरफ चल जाता है और मेरे पिछे देखे वो चल जाएगा दिगा तो ये जो है फर्स पेज में आपको अगस्त में इस बा करने वाले दिनों में यह बन कर त्यार होने वाला है बहुत बड़ा गुलंबर है यहां पर बन रहा है उसका निर्मानकार जो है आप देख सकते हैं वहां नीचे चल रहा है वह तक्रीबन बीस फीट गड़ा मीचे खोदा गया है उसके बेस के लिए भी ढलाई जस्ट हुआ ह और यहीं पर जो है उधर से जब गानी मैदान से आप आएंगे तो इस गुलंबर से होते हुए आप LCD घाट से जूड जाएंगे तो यह जो ड्राइव है इसको तक्रीबन आठ जगों से भी कनेक्ट किया गया है यानि कि लोग इस पर सफर करते हुए उसमें वो उतर सकेंग जैसे LCD घाट है कंगन घाट है नरायन अनुगरा नरायन इंस्टिट वाला जो गानी मैदान है उसके पास भी उतरेगा तो तक्रीबन आठ जगों से यह कनेक्ट होने वाला है तो गजब का बवाल होने वाला है आठ महीने में और काम बहुत तेजी से चल रहा है दोस्त तो मेरे पीछे जो है यह LCD घाट के पीछे आप देख रहे होंगे वहाँ भी काम जारी है और वहाँ पर कुछ मुझे हलका लग रहा है कि वहाँ पर बन चुका है तो चलिए वहाँ से अपडेट देते हैं फिलहाल एक बार हम लोग नीचे उतर करके देखते हैं वहाँ पर कैसा बन रहा है नीचे चलते हैं तो दोस्तों देख लीजिए यह काम चल रहा है यहाँ पर बांध पर जो मरीन ड्राइब गंगा पत का जो बांध है LCT घाट के पास और यह जो बनाया जा रहा है तक्रीबन 20 फीट का गड़्धा खोद करके और बहुत लंबा चोड़ा यहाँ पर एक बेस बनाया जा रहा है गुलंबर के लिए क्योंकि जो गंगा पत है मरीन ड्राइब है वह फिलहाल आठ जगों से जुड़ेगा जिसमें से एक LCT घाट भी है और यह गुलंबर जो है यहीं से वह LCT घाट के पास वह रोड उतर जाएगी और एक रोड जो चली जाए है और यह काफी नीचे उतरा हूँ मैं आप देख सकते हैं चारो तरफ तो वर्क ऑन प्रोग्रेस है काफी तेजी से काम चल रहा है और इस हिसाब से अगर काम चलता है तो यह बिल्कुल साथ से आठ महीने में पूरा कर लिया जाएगा उल एक प्रोड़ की जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है हमारा बहु परतिक्षित प्रोजेक्ट जो हर बिहारवासी और पटनावासी का सपना है जिस सपने को पूरा करने के लिए हमें मुंबई जाना पड़ता था वही सपना आज पटना में पूरा होने वाला है आप देखिए कितना लंबा चोड़ा यह जो है और जहां तक आपकी नजर जा रही होगी इसकी चोड़ाई देखिए और अभी आने पर यहां पर इतना अच्छा फील हो रहा है जब यह बन जाएगा और इसमें जब आपकी गाड़ी दोड़ेगी तब कितना अच्छा फील होगा हमारे उदर पीछे ग जंगा बालू को डाल करके अभी उसे प्लेन किया जाएगा तो इस पर ढ़लाई का काम होगा तो काम तो खैर बहुत बाकी है लेकिन यह दीख रहा है कि काम बहुत तेजी से चल रहा है यहां पर तो आए थोड़ा आपको आगे लिए चलते हैं यह जो रास्ता है यह दिगा सब दिखाते हैं कि काफी चौड़ी सडक है और काफी हाइट पर है यहां से आप पुरा पटना का भी भी मजा ले सकते हैं और यहीं से आप गंगा नदी का भी मजा ले सकते हैं यह देखिए यहां पर जो है डलाई हो चुका है साइड में अब यह पता नहीं क्या है कोई है भी नहीं यहां पर कि मैं पूछू लेकिन यह लग रहा है कि यह शायद वॉक करने के लिए होगा दोस्तों यहां खड़ा होने के बाद जो नजारा है ना खुबसूरत हरा भरा और पीछे गंगा जी उसको बया नहीं कर सकता और यह देखिए दियर की खेती है पीछे जो की जा रही है और उसके जस्ट पीछे नजर आ रहा होगा आपको वो बालू वाइट वाइट नजर आ रही होगी आपको वो गंगा जी है और यह जो पीछे आप देख रहे ना दो अथरों की रोड बनाई गई है जिससे शायद कटाओ को रोका जा सके और तो इसका कोई मकसद नहीं होगा क्योंकि हर साल गंगाजी में पानी आती है उस वक्त इस रोड को डामेज होने से बचाने के लिए ये किया गया है दोस्तो इस रोड पे काफी बालू और मिट्टी है तो गाड़ी तो बहुत आगे तक नहीं जा सकती है लेकिन कुछ दूर तक चलते हैं पैदा नहीं और देखते हैं आगे क्या काम का अपडेट है यह जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर यह जगह जगह जो काम कर रहे हैं और व्रकर्स वो लोग अपना डेरा डाले हुए हैं कि दोस्तों इंका कहना है यहां पे वर्कर्स हैं कि अभी चार-पास दिन पहले ही यहां काम शुरू हुआ है लेकिन काम बहुत तेजी से हो रहा है दिख रहा है तक रिबन कितने मजदूर लगे हैं आप लोग इसमें इस सैड़ में पचास मजदूर तो दिन रात काम चल रहा है क्या रात में चलता है दिन में चल रहा है तो अभी जो है एक किलोमेटर का काम जो है वह इन लोगों को करना है और यह मजदूर है जो कि हाँ पर अपना टेंट वगरा गाड़े हुए हैं और यहां पर काम कर रहे हैं तक्रिबन पचास की संख्या में तो यह आप देख सक हुआ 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 है दोस्तों अभी मैं आया हुँ लगबग तक्रिबन एलसीडी घाठ से एक गेड़ किलोमेटर आगे और यहां पर मरीन ड्राइड का जो यूनिट है पुडकों का यहां पर सारा जो पीलर्स है पथर है ढ़लाई वाले कंक्रीट वाले जो सारे चीज तैयार किए जाते हैं यही से तैयार करके और उसे पहुचाया जाता है यह बहुत बड़ा प्रोजेक्ट यहां पर लगा हु और यहां पर बांज घाट के पास जो है वह अंडर पास है अलाकि बांज घाट से आप मरीन डाइर पर नहीं आप आएंगे एक कि वहां पर आगे जो फोता अपर सरा काम जो है लगबक शम्तल करने का हो चुका है बान्ध पर लेकिन यहां पर अभी काम चल रहा है तो यह आप सामने देख रहे हैं यह पटना की कुछ बिल्डिंगें दिख रही होंगी यह बांजगाट राजापुल इलाके मेहूम अभी यहां पर तो यह जो सामने यह रास्ता गया हुआ है यह मरीन ड्राइब कहीं रास्ता है यहां पर बालू के टीले आपको दिखाई दे रहे होंगे और अभी यहां पर समतल करने का काम चल रहा है तो लगबग 21 किलोमेटर लंबा यह मरीन ड्राइब है तो जगा जगा काम शुरू है एक अपडेट में संभव नहीं है सारी जनकारी देना तो अगले एपिसोड में फिर कुछ नहीं जनकारी लेकर आओंगा और बने रहेगा बिहार स्टोरी के साथ और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे बेल बटन भी दबा दीजे मिलते हैं बहुत जल्फ नेक्स्ट एपिसोड में और दोस्तों इसके बाद कोशिश रहेगी कि आपको जल्फ से जल्फ मेट्रो का भी अपडेट देदू क्योंकि मेट्रो प्रजेक्ट और ये मरीन ड्राइब जो दो मेजर प्रजेक्ट है न पटना का इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई है तो उसकी भी जनकारी लेकर आओंगा बहुत जल्फ तो बने रहेगा बिहार इस्तुरी के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत